तो अभी हम लोग देखे थे पिछले क्लास में कि करंट Ohm'Law क्या था, J equal to sigma E था। ये vector form of Ohm's law है, Ohm'Law इसको बोलते हैं। लेकिन करंट स्केलर क्वांटिटी है तो हमें एक ऐसा रिलेशन ढूंढना होगा जो कि स्केलर हो, उसी को जरा हम लोग कोशिश करते हैं ढूंढने का, ठीक है। तो ये ज़्यादा पॉपुलर नहीं है। जैसे इसमें इस टाइप क्वेश्चन बनता है कि एक कंडक्टर है, वो नॉन यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन का है मान लेते हैं, करंट इस कंडक्टर में फ्लो कर रहा है, तो पूछा जाता है दो पॉइंट ए और बी है मान लेते हैं, तो बताइए कि क्या होगा, कहाँ पे जो है करंट ज़्यादा होगा। तो ऑप्शन ही दे देते हैं आपको कि पहला ऑप्शन है कि I A is greater than I B, दूसरा ऑप्शन है कि I A is less than I B, I current है, और तीसरा ऑप्शन है कि I A equal to I B. Current in a conductor is flowing and there are two different points A and B, then which are following options are correct? J A equal to J B, J क्या है, करंट डेंसिटी है, J A greater than J B, और ऑप्शन है J A less than J B, ठीक है। आगे है electric field at A is greater than electric field at B और electric field at A is less than electric field at B. तो कौन कौन सा ऑप्शन आपको सही लग रहा है? करंट के बारे में आपका क्या ख्याल है? करंट पॉइंट वन पे ज़्यादा है कि पॉइंट टू पे, ए पे ज़्यादा है कि बी पे? ए पे ना, क्योंकि मोटा पाइप है, नहीं, करंट सेम होता है, क्योंकि कंटिन्यूटी जब फ्लूइड पढ़ेंगे तो आप समझेंगे कि जो कंटि या पढ़े होंगे ट्वेल्थ एलेवेंथ में ना, ये कंटिन्यूटी इक्वेशन जो कहता है कि जितना फ्लो यहाँ पे उतना ही फ्लो यहाँ पे है। पाइप से जब पानी बहेगा तो जितना पानी यहाँ बहता है उतना ही पानी यहाँ से आता है। इसका मतलब ये बस होगा कि वहाँ पे पानी का वेलोसिटी ज़्यादा होगा, लेकिन rate of flow, amount of flow क्या रहेगा, सेम। तो जैसे हाइड्रो करंट सेम होगा वैसे इलेक्ट्रिक करंट सेम होगा। इसका मतलब है कि आई जो होगा वो delta Q by delta T, ये क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है जब तक कि बाहर से कोई और पाइप आके ना जुड़े। तो जितना पानी आ रहा है उतना जा रहा है, पाइप से पानी बह रहा है तो पानी सेम होगा, वैसे ही चार्ज हर जगह सेम फ्लो करेगा, करंट क्या होगा, सेम होगा। तो करंट यहाँ पे ए और बी पे दोनों जगह सेम है, इंपॉर्टेंट बात है। अच्छा, डेंसिटी पाइए, करंट डेंसिटी क्या होता है, करंट पर यूनिट एरिया, और हमें पता है कि कहाँ का एरिया ज़्यादा है, ए पे ज़्यादा एरिया है ना, तो इसका मतलब है कि area at A is greater than area at B, और जहाँ एरिया ज़्यादा होगा वहाँ करंट डेंसिटी क्या होगा, कम होगा। तो इसका मतलब जे ए क्या है, लेस देन जे बी है, क्योंकि S A greater than S B था।
S मतलब ये वाला एरिया, क्रॉस सेक्शन वाला एरिया, जे ना, जे बाई ए, तो J A less than J B हो गया, ठीक है। अच्छा, रिलेशन क्या है, J equal to sigma E है, J equal to sigma E, और सिग्मा क्या होता है, कंडक्टर का सिग्मा हर जगह सेम होता है। एक ही कंडक्टर होगा तो टेम्परेचर हर जगह सेम होगा, या तो दिया हो कि यहाँ का टेम्परेचर कम ज़्यादा है, तो अगर टेम-, सिग्मा जो होता है कंडक्टिविटी केवल किस पे डिपेंड करता है, टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। टेम्परेचर बढ़ाने से कंडक्टिविटी घटता है। तो कंडक्टिविटी अगर सेम है तो जहाँ पे करंट डेंसिटी ज़्यादा होगा वहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड ज़्यादा, और जहाँ पे करंट डेंसिटी कम वहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड कम। तो इसका मतलब electric field at A is also less than electric field at B, ठीक है। तो ये ती-, ये ऑप्शन करेक्ट है, समझ में आया। तो ये एक अच्छा क्वेश्चन था इस, अ, Ohm'Law पे बेस्ड। अब Ohm'Law का हम लोग जो है वेक्टर फॉर्म हो गया, इसका स्केलर फॉर्म हम लोग ढूंढते हैं। इसको आप आराम से नोट कर लीजिएगा स्क्रीन पॉज करके। इसका हम स्केलर, अ, फॉर्म देखते हैं कि इसका स्केलर फॉर्म क्या है। J equal to sigma E का स्केलर वर्जन, स्केलर फॉर्म जो कि ज़्यादा पॉपुलर है। तो चलिए एक लेते हैं एल लेंथ का कंडक्टर और इसको जोड़ते हैं we volt के बैटरी से। वी वोल्ट के बैटरी से जोड़ दिए, ठीक है। तो बैटरी की जोड़ते इसमें क्या आ जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड ई डेवलप हो जाएगा, potential difference will create electric field, ठीक है। अच्छा क्या होगा, V equal to E into L, तो इलेक्ट्रिक फील्ड ई क्या हो जाएगा, V by L। Potential per unit length is defined as electric field, ठीक है। अच्छा यहाँ पे आइए जरा, जे का वैल्यू क्या होता है, करंट अगर आई है मान लेते हैं यहाँ से, इस सर्किट में, इस कंडक्टर में टोटल करंट आई है, ये क्या है, क्रॉस सेक्शन एरिया आपका कैपिटल ए है, लेंथ कंडक्टर का एल है, ठीक है। तो आई का वैल्यू क्या हो जाएगा, आई का वैल्यू हो जाएगा जे बाई ए, करंट क्या हो जाएगा J by A, J equal to क्या हो जाएगा आई इंटू ए ना। तो इसका जरा स्केलर पुट करिए जरा इस इक्वेशन में, J equal to sigma E में, तो J equal to sigma E vector हटा दिए हम लोग, तो जे की जगह लिख देंगे आई इंटू ए और सिग्मा, और इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगा we by L. इसका मतलब वी का वैल्यू क्या हो गया, वी का वैल्यू, जो वी का वैल्यू आ गया I into L into A, I L into A by कितना सिग्मा, और वन बाई सिग्मा को हम लोग क्या बोले थे, रो बोले थे ना। तो वन बाई सिग्मा क्या बोले थे हम लोग, रो बोले थे ना। तो जे इक्वल टू जो होता है करंट डेंसिटी, उल्टा लिख दिए, करंट डेंसिटी क्या होता है आई बाई ए होता है। तो I equal to क्या हो जाएगा, जे के जगह हम लोग लिख देंगे आई बाई ए, यहाँ लिखेंगे तो आई बाई ए लिखेंगे तो वी का वैल्यू क्या आ जाएगा, यहाँ ए नीचे रहेगा, ठीक है। तो अच्छा इसको अगर हम लोग रख देंगे तो ये हो जाएगा रो एल अपान ए वन बाई सिग्मा को रो रख दिए तो rho L upon A into क्या हो गया, आई हो गया। तो ध्यान से देखिए, इसको हम लोग इस देखिए ये जो कंडक्टर का इस प्रॉपर्टी हो गया, ये रो हो गया रजिस्टिविटी जो कि किस पे डिपेंड करता है, कंडक्टर मटेरियल पे डिपेंड करता है, और टेम्परेचर पे, लेंथ हो गया कंडक्टर के एरिया, ये ज्योमेट्री हो गया, और आई, तो इसका मतलब है कि जो पोटेंशियल डिफरेंस हुआ वी को हम लोग कुछ इस प्रकार से लिख सकते हैं, I R लिख सकते हैं, where R is rho L upon A, इसको बोलते हैं, this is called resistance of conductor, this is called resistance of conductor. Resistance किस पे डिपेंड करेगा, लेंथ पे, एरिया पे, नेचर ऑफ मटेरियल पे, ठीक है। रो, रो क्या होता है, रो is resistivity. Temperature बढ़ने से क्या होगा, टेम्परेचर बढ़ने से सिग्मा क्या होता है, घटता है, रेजिस्टिविटी बढ़ता है, इसलिए रेजिस्टेंस बढ़ता है। As temperature increases resistance of conductor increases. तो V equal to I R, ये Ohm'Law है, ठीक है। अच्छा, हम लोग कहते हैं कि V is proportional to I, V is proportional to I. जितना ज़्यादा करंट होगा कंडक्टर में उतना ज़्यादा क्या होता है, कंडक्टर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस प्रोड्यूस होता है। तो V is proportional to I, तो V equal to I R ना, या delta V equal to I R, जो भी कहिए, V कहिए या डेल्टा V कहिए ना, delta V equal to I R. इसको अगर हम लोग V की जगह डेल्टा V कहें, डेल्टा V मतलब वोल्टेज पोटेंशियल डिफरेंस, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, delta V is proportional to I. और जो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट होता है वही क्या होता है, जो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट होता है वो होता है रेजिस्टेंस आर, ठीक है। तो आराम से सारे बातों को आप नोट कर लीजिए। This is, this is Ohm's law, ये Ohm'Law का स्केलर फॉर्म है। This is also Ohm's law, क्योंकि ये कहाँ से निकल के आया है, यहीं से निकल के आया है। तो ये वेक्टर फॉर्म, ये स्केलर फॉर्म ना। तो क्लास टेंथ में क्या होता है कि Ohm'Law को दूसरे तरीके से बताते हैं, वो बोलते हैं कि उसको ऐसे समझाते हैं कि किसी कंडक्टर के अक्रॉस जो, जो कंडक्टर में करंट होगा वो किसके प्रोपोर्शनल होगा, वो प्रोपोर्शनल होगा वोल्टेज के, delta V is proportional to I, so delta V equal to I R. सीधे यहाँ से शुरू करते हैं कहानी, और उस ओरिजिनल देखिए यहाँ से है, तो इसका मतलब delta V equal to I R. तो अब फिर बोलेंगे आर क्या होगा, रेजिस्टेंस। तो जो हम लोग यहाँ पे लिख दिए हैं जे इक्वल टू सिग्मा, इसे समझ में आ गया कि रेजिस्टेंस आर क्या होता है। रेजिस्टेंस आर यही होता है रो एल अपान ए।
क्लास टेंथ में बच्चों को कैसे समझाया जाता है? क्लास टेंथ में एक मॉडल देके समझाते हैं। कहते हैं कि अगर एक गुफा है ना, एक गुफा पार करना है तो करंट को ये कंडक्टर का गुफा पार करना है। तो अगर एक गुफा पार करना है, मान लीजिए स्कूल के बच्चे अगर गुफा जाते हैं, पार करते हैं यहाँ से यहाँ, ठीक है, तो अब ये बताइए कि पार करने में जो बाधा रेजिस्टेंस होगा किस पे डिपेंड करेगा? अगर इसकी लेंथ ज़्यादा है, गुफा ज़्यादा लंबा है, तब आराम से पार कर लेंगे, कम लंबा है तब, छोटा लंबा होगा तो क्या करेंगे, कूद के पार कर लेंगे। इसका मतलब रेजिस्टेंस जो है वो लेंथ के प्रोपोर्शनल है, जितना ज़्यादा लेंथ होगा उतना ज़्यादा रेजिस्टेंस होगा। ठीक है, मान लीजिए स्कूल पिकनिक गए हैं, एक जंगल आ गया, आपको इस उस पार करना है और बीच में एक टनल है, तो क्या होगा, आपको टनल पार करना है तो टनल पार करना है तो आप लंबा टनल होगा तो क्या होगा ना, पचास साठ लोग हैं, लंबा टनल होगा तो देर से पार करेंगे, ज़्यादा रेजिस्टेंस होगा, तो कहते हैं resistance is proportional to length. ठीक है, अच्छा दो टनल है, एक जो है पतला है और एक जो है मोटा टनल है, किसका ज़्यादा रेजिस्टेंस होगा, पतले का कि मोटे का? किसमें आराम से पार करेंगे? जो बड़ा टनल है उसमें आराम से पार कर लेंगे, दौड़ के सीधे चले, और पतला होगा तो क्या होगा, रेंग के जाना होगा घुटने के बल। इसका मतलब जितना एरिया होगा उतना दिक्कत है, उतना ज़्यादा रेजिस्टेंस ना। बड़ा एरिया में कम दिक्कत, जितना छोटा एरिया होगा उतना ज़्यादा दिक्कत। तो resistance is also proportional but one by A, means resistance is inversely proportional to area. तो जब दोनों को मिला देंगे तो रेजिस्टेंस किसके प्रोपोर्शनल आ गया, एल बाई ए के। तो इसी प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट को रो बोलते हैं। तो रेजिस्टेंस आ गया रो एल अपान ए। तो टेंथ के स्टूडेंट ऐसे समझ सकते हैं, ठीक है। तो टेंथ के स्टूडेंट को समझने के लिए समझ जाइए कि जितना लेंथ होगा उतना ज़्यादा रेजिस्टेंस, उतना दिक्कत है, और जितना बड़ा होगा उतना कम रेजिस्टेंस, उतना आराम से पार करेंगे। चौड़ा होगा दौड़ के पार करेंगे, पतला होगा रेंग रेंग के पार करना होगा। बात समझ में आया? तो यही Ohm'Law है, delta V equal to I R. आराम से नोट कर लीजिए। तो हम लोग क्या सीखे कि delta V equal to I R, मतलब कि delta V is proportional to I. अच्छा, ये सही स्टेटमेंट है गलत है? पोटेंशियल की वजह से करंट आता है, करंट की वजह से पोटेंशियल आता है, बताइए। कहते हैं डेल्टा we is propose, जबकि होता क्या है कि जब बैटरी लगाते हैं तब करंट आता है। तो होना क्या चाहिए कि I is proportional to delta V, लेकिन बोलते क्या है हम लोग, delta V is proportional to I. तो उनका कहने का मतलब ये था, इस स्टेटमेंट का मतलब ये होता है कि अब देखिए हम लोग जो, जो रेजिस्टेंस को ऐसे दिखाते थे एल और ए को, उसको हम लोग अब ऐसे एक सिंबल से डिनोट करेंगे।
देखिए ऐसे वहां पे रेजिस्टेंस आर का वैल्यू क्या होता है, रेजिस्टेंस आर का वैल्यू होता है rho L upon A. Important बात सुनिए, length L is taken along current, length is taken along current, जो लेंथ होता है हमेशा करंट के अलोंग लेते हैं, and area is taken perpendicular to current. Length current के अलोंग लेंगे और एरिया किधर लेंगे, करंट के एरिया लेंगे, करंट के परपेंडिकुलर लेते हैं ना। जैसे मान लेते हैं इसका सिंबल ऐसे, रेजिस्टेंस का ये सिंबल है, इसको हम लोग ऐसे डिनोट कर सकते हैं। जैसे से फॉर एग्जांपल एक, एक कंडक्टर है ना, ये क्यूबॉइड है, ठीक है, ये मान लेते हैं एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है और ये है जेड एक्सिस, ठीक, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस और ये जेड एक्सिस ना। तो जब मान लेते हैं कि ये लेंथ ए है, हाइट इसका बी है और विड्थ सी है, एक्स के अलॉन्ग ए, वाई के अलॉन्ग बी और जेड के अलॉन्ग सी है। तो when current is along X axis, जब करंट एक्स एक्सिस के अलॉन्ग होगा उस केस में रेजिस्टेंस आर एक्स क्या होगा, तो जब करंट एक्स के अलॉन्ग होगा इस प्रकार से ऐसे फ्लो करेगा जब करंट, तो लेंथ तो ए हो जाएगा, लेकिन एरिया क्या होगा, एरिया ये वाला क्रॉस सेक्शन, एरिया हमेशा परपेंडिकुलर, तो आर एक्स क्या होगा, rho L A upon B C. Important बात है, ये ध्यान समझना है सबको कि length is always taken along the current and area is taken perpendicular to current. इसी प्रकार से करंट अगर वाई के अलॉन्ग होता तब ऐसे फ्लो करता, तब लेंथ बी होता और एरिया तब क्या होता, तब ए इंटू सी होता। तो आर वाई क्या हो जाएगा, rho B upon A C. उसी तरीके से आर जेड क्या होगा, rho C upon A B. मतलब जेड के अलॉन्ग करंट फ्लो करेगा तो जेड वाला जो लेंथ होगा वो लेंथ हो जाएगा सी, और एरिया क्या होगा उस केस में, जो एरिया होगा वो बी ए इंटू बी हो जाएगा। समझ में आया? तो ये एक अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, आराम से नोट कर लीजिए ना। तो अब हम लोग कुछ, अ, और क्वेश्चन देखते हैं। जैसे आ, कहा जाता है कि किसी कंडक्टर का लेंथ डबल कर दिए, एक कंडक्टर है एल लेंथ का, इसको स्ट्रेच करके इसका लेंथ डबल कर दिए तो रेजिस्टेंस पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। If length of conductor is increased, length of conductor is doubled by stretching it, then what is effect on its resistance, ऐसा क्वेश्चन आता है, मान लेते हैं। तो हम जानते हैं कि अगर रेजिस्टेंस एल की बात कर करें तो रो एल अपान क्या होता है, ए होता है।
कंडक्टर का जो वॉल्यूम होता है वो हमेशा कांस्टेंट रहता है, अगर खींच देंगे लंबा कर देंगे तो पतला हो जाएगा। इसका मतलब रेजिस्टेंस को आप रो एल अपान एरिया की जगह क्या लिख सकते हैं, एरिया की जगह आप लिख सकते हैं, एरिया की जगह लिख सकते हैं वॉल्यूम, वॉल्यूम बाई लेंथ। तो वॉल्यूम बाई लेंथ लिख देंगे तो रो बाई we into क्या आ गया, एल स्क्वायर आ गया। जब भी स्ट्रेचिंग वाला क्वेश्चन आया कि खींच दिया गया, स्ट्रेच कर दिया गया, स्ट्रेचिंग द कंडक्टर, कंडक्टर को स्ट्रेच करके दो गुना कर दिए, तीन गुना कर दिए, ऐसा क्वेश्चन, इसका मतलब रेजिस्टेंस किसके प्रोपोर्शनल, एल स्क्वायर के। इसका मतलब कि लेंथ को अगर टू एल करेंगे तो रेजिस्टेंस फोर आर हो जाएगा, क्योंकि स्क्वायर हो जाएगा। लेंथ को तीन गुना करेंगे तो रेजिस्टेंस नाइन टाइम्स हो जाएगा। और लेंथ को अगर एल से एन गुना कर देंगे, एन एल कर देंगे तो रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, एन स्क्वायर आर हो जाएगा। समझ में आया, क्योंकि स्क्वायर हो जाएगा, लेंथ के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। तो जितना गुना करेंगे, अगर दस गुना करेंगे तो सौ गुना हो जाएगा। तो R is proportional to L square stretch वाले केस में। जब भी ऐसा क्वेश्चन आए, खींच दिए, ऐसा कर दिए, वैसा कर दिए, ठीक है। अच्छा, कभी मान लीजिए ऐसा क्वेश्चन आए कि दो परसेंट तीन परसेंट लेंथ को resistance, length increases by two percent, two percent, ऐसा क्वेश्चन आए कि length is increased by two percent, find percentage increase in resistance. तब वहां पे क्या करेंगे, फिर से वही कि आर क्या होता है, के इंटू एल स्क्वायर होगा, प्रोपोर्शनल प्रोपोर्शनल कांस्टेंट के मान लीजिए, डिफ्रेंशिएट कर दीजिए तो डी आर क्या हो जाएगा, two K L D L. So D R by R क्या हो गया, डी आर बाई are हो गया two D L by L. तो अगर ये दो परसेंट है तो ये क्या हो जाएगा, दो गुणे दो मतलब चार परसेंट। तो सीधे पावर से समझ में आता है, क्योंकि y अगर x के पावर n है तो dy by D x क्या होता है, एन एक्स के पावर n माइनस वन। तो ये परसेंटेज वाला क्वेश्चन वही करेंगे जहां छोटा परसेंट हो, एक परसेंट, दो परसेंट, तीन परसेंट, चार परसेंट, पाँच परसेंट तक, क्योंकि डिफरेंशियल का मतलब बहुत छोटा चेंज है, ठीक है। तो लेंथ को दो परसेंट बढ़ाएंगे तो रेजिस्टेंस चार परसेंट, लेंथ को तीन परसेंट बढ़ाएंगे तो रेजिस्टेंस छः परसेंट, क्योंकि एन देखिए जितना पावर होता है उतना मल्टीप्लाई हो गया। तो डिफ्रेंशिएट के देखिए टू यहाँ पे आया तो डी एल बाई एल तो दो है तो दो गुणे दो चार हो गया, ये अगर तीन है तो ये छः हो जाएगा, चार है तो आठ हो जाएगा, ठीक है, ऐसा। लेकिन ऐसा नहीं कि बीस परसेंट बढ़ा दिए, ये एरर या अप्रॉक्सीमेशन तभी काम करता है जब चेंज क्या होता है, बहुत स्मॉल होता है। ये देखिए लेंथ को ट्वेंटी परसेंट बढ़ा दिए, लेंथ को अगर ट्वेंटी परसेंट बढ़ाएंगे तो यहाँ फोर्टी परसेंट चेंज नहीं आएगा। तब वहाँ बेसिक मैथ हम लोग यूज करेंगे कि अगर लेंथ को ट्वेंटी परसेंट बढ़ाइए तो लेंथ को ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज किए, लेंथ इंक्रीजेज बाई ट्वेंटी परसेंट, तो अब रेजिस्टेंस कितना था, रो एल अपान ए था, मतलब के इंटू एल स्क्वायर था।
स्ट्रेच करना है, स्ट्रेचिंग वाले ही चल रहा है। तो नया रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, K into one point two L का बीस परसेंट मतलब क्या हो गया, वन पॉइंट टू हो गया। तो ये कितना आया, one point four four, one point four four K L square. इसका मतलब आर डैश जो आ गया one point four four R आ गया। कितना परसेंट बढ़ा, वन से वन पॉइंट फोर फोर, तो increase by, so R increases by how much, forty four percent. यहाँ तक, यहाँ चालीस नहीं होगा, तब यहाँ बेसिक मैथ लगाएंगे। जैसे कहता है तीस परसेंट, तो वन पॉइंट थ्री का स्क्वायर क्या होता है, वन पॉइंट सिक्स नाइन। तो उस समय कितना परसेंट बढ़ता है, तब उस समय सिक्सटी कितना बढ़ता, सिक्सटी नाइन परसेंट बढ़ता। जैसे टेन परसेंट बढ़ता तो वन पॉइंट वन का स्क्वायर क्या होता, वन पॉइंट वन वन, तब वहां पे कितना बढ़ता, ठीक है। तो जैसा क्वेश्चन आएगा वन पॉइंट टू वन होता तो वहाँ इक्कीस परसेंट बढ़ता। लेंथ को अगर दस परसेंट बढ़ाएंगे तो रेजिस्टेंस ट्वेंटी वन परसेंट बढ़ेगा। तो वहाँ बेसिक मैथ हम लोग करेंगे, सिंपल अलजेब्रा। और एक दो परसेंट चेंज होगा तो वहाँ सिंपल कैलकुलेशन नहीं, तो वहाँ हम लोग कैलकुलस से काम चला देते हैं, ठीक है। आराम से बातों को समझ लीजिए।